भारत की संसद में सुरक्षा की बड़ी चूक का मामला सामने आया है। आज संसद में ऐसा हंगामा कटा कि वहां मौजूद संसद हड़बड़ा गए और वहां अफरा तफरी का माहौल बन गया। आपको बता दें कि आज संसद की कार्यवाही के दौरान दो अनजान लोगों ने लोकसभा में घुसकर अचानक बवाल काट दिया। दोनों ही अनजान लोग सीटों पर कूद गए जहां पर सांसद बैठे थे। दोनों के कूदते ही सदन में अफरा तफरी का माहौल मच गया और वहां मौजूद सांसद इधर-उधर भागने लगे। ये पूरा वाकया हुआ तो वहां मौजूद सुरक्षाकर्मी तुरंत एक्शन में आ गए और दोनों आरोपियों को हिरासत में ले लिया। इस पूरे मामले का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें यह साफ देखा जा सकता है कि किस तरह से सदन में धुआं उड़ रहा है और घटना के बीच सांसद हड़बड़ाकर इधर-उधर भाग रहे हैं। ये घटना सदन के अंदर ही नहीं बल्कि सदन के बाहर भी हुई है। दोनों ही घटनाओं में स्मोक बम का इस्तेमाल भी हुआ है। ये मामला ऐसे समय में हुआ है जब आज संसद पर हमले की बाईसवीं बरसी मनाई जा रही है। इस बीच सवाल ये भी उठ रहा है कि आखिर दोनों ही शख्स किसके रेफरेंस से सदन में घुसे थे, आखिर कैसे आज ही के दिन संसद में ये हादसा हो गया। इस पूरे मामले में कांग्रेस सांसद कार्ति चिदम्बरम ने कहा कि अचानक करीब 20 साल के दो युवक दर्शक दीर्घा से सदन में कूद पड़े और उनके हाथ में कनस्तर थे। इन कनस्तरों से पीला धुआं निकल रहा था। उनमें से एक अध्यक्ष की कुर्सी की ओर भागने की कोशिश कर रहा था। वहीं समाजवादी पार्टी की सांसद डिंपल यादव ने कहा कि जो लोग भी यहां आते हैं, चाहे वो मेहमान हो या फिर पत्रकार, वो टैग नहीं रखते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। मुझे लगता है कि ये पूरी तरह से सुरक्षा चूक है। बीजेपी सांसद राजेंद्र अग्रवाल ने कहा कि निश्चित रूप से ये बड़ी खामी है। जब पहला व्यक्ति कूदा तो हमें लगा कि वो गिर गया होगा, लेकिन जब दूसरा व्यक्ति भी कूद कर आ गया तो हम सभी भी सतर्क हो गए। आखिर ये हादसा कैसे और क्यों हुआ, इस पर जांच अभी जारी है। लेकिन आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों पहले ही खालिस्तानी आतंकी पन्नू ने गीदड़ भपकी भी दी थी कि वो उसकी तथाकथित हत्या की साजिश का बदला लेने के लिए तेरह दिसंबर को कुछ ऐसा करेगा कि संसद की नींव हिल जाएगी। वो तेरह दिसंबर को संसद भवन पर हमला करेगा। देखा जाए तो आज सदन में हुए हमले को आतंकी पन्नू की धमकी से भी जोड़कर देखा जा रहा है, लेकिन अभी ये कहना मुश्किल होगा कि आखिर ये हादसा किसने और क्यों करवाया। हालांकि जांच अभी जारी है और जल्द ही इस बात का खुलासा हो जाएगा कि ये हादसा किसने और क्यों करवाया।